हाँ जी दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ भाई सब बढ़िया होंगे। इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे इंग्लैंड और वेस्ट इंडीज के बीच में जो पांचवा टी ट्वेंटी मैच खेला जाएगा। फिर से बता दूं, वेस्ट इंडीज और इंग्लैंड के बीच में ये पांचवा टी ट्वेंटी यानी कि आखिरी टी ट्वेंटी मैच खेला जाएगा इस पांच टी ट्वेंटी मैच की सीरीज का। और दूसरी जो इंपॉर्टेंट चीज है, इंग्लैंड की टीम देखो सीरीज तो जीत चुकी है, लेकिन वेस्ट इंडीज की जो टीम थी वो चार टी ट्वेंटी मैच में से सिर्फ लास्ट वाला टी ट्वेंटी यानी कि चौथा टी ट्वेंटी मैच जीत के आई है। जहां पे देखो एक बारी तो लगता था कि शायद वेस्ट इंडीज उस मैच को भी नहीं जीत पाएगी, क्योंकि पहले बल्लेबाजी में इंग्लैंड ने क्या करा कि भाई बहुत बड़ा स्कोर बनाया था दो सौ अठारह रन का, ठीक है, लेकिन फिर भी वेस्ट इंडीज चेज करके चली गई थी उस टारगेट को। तो लास्ट मैच जो वेस्ट इंडियन बल्लेबाज थे वो काफी बढ़िया खेले। इवन पहले टी ट्वेंटी मैच में या फिर दूसरे या तीसरे टी ट्वेंटी मैच की बात करते तो वहां पे वेस्ट इंडीज के बल्लेबाज ज्यादा कुछ अच्छा नहीं कर पाए थे, लेकिन लास्ट मैच वेस्ट इंडीज बहुत बढ़िया खेल के गई है। तो ये दोनों टीम्स के बीच में दोस्तों पांचवा और आखिरी टी ट्वेंटी मैच खेला जाएगा इस सीरीज का। बाकी इंग्लैंड सीरीज जीत चुकी है, ये मैं आपको पहले क्लियर कर दूं। तो इस पांचवें और आखिरी टी ट्वेंटी मैच में किस प्रकार आपको ग्यारह प्लेयर का फैंटेसी टीम सिलेक्शन करना है, कौन से प्लेयर्स को अपनी टीम में बैक करके चलना है, कौन कैप्टन वाइस कैप्टन की सेफ ऑप्शन हो सकता है, प्लेयर की रिसेंट फॉर्म किस प्रकार की रही है, और आज के मैच में आप लोग ट्रम्प कार्ड प्लेयर में कौन से प्लेयर्स को ट्राई करोगे। और लास्ट मैच के वीडियो में मैंने आपको जो ट्रम्प कार्ड प्लेयर बताई थी कि भाई एवन लुइस ट्राई कर सकते हो, अगर चलेगा तो इनिशियली तगड़े रन मार के जाएगा। साई होप जितनी जल्दी बल्लेबाजी आएगी उतना अच्छा करके जा सकता है, उसने रन कर दिए। जैकब बेथल सेकंड डाउन खेलते हुए बल्लेबाजी में इंपॉर्टेंट रहेगा, बेथल भी अच्छे रन लास्ट मैच में करके गया है। तो जो चीजें आपको वीडियो में बताई जाएगी आपके बहुत काम आएगी दोस्तों, वीडियो पूरा देखिएगा, कोई भी इंफॉर्मेशन आपको मिस नहीं करनी है। पिच रिपोर्ट के बारे में डिस्कस करेंगे भाई, किस प्रकार का विकेट हो सकता है, फास्ट इंपॉर्टेंट है, स्पिन इंपॉर्टेंट है, एवरेज स्कोर कितना हो सकता है, सारी चीजें मिलेंगी। तो वीडियो पूरा देखिएगा, कोई भी इंफॉर्मेशन आपको मिस नहीं करनी है। फिर से बता दे, वेस्ट इंडीज इंग्लैंड के बीच में ये पांचवा और आखिरी टी ट्वेंटी मैच खेला जाएगा, ठीक है। तो वीडियो स्टार्ट करें उससे पहले दोस्तों आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है भाई, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लीजिएगा, आने वाले किसी भी मैचेस के वीडियोस आपको मिस नहीं करनी। वीडियो पसंद आए तो दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। टेलीग्राम के साथ में नहीं जुड़े भाई ज्वाइन कर लीजिएगा Telegram Channel को। इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाओगे, सबसे ऊपर पिन कमेंट है, लिंक आपको मिल जाएगा, क्लिक करके ज्वाइन कर लेना, ठीक है। टॉस होने के बाद में देखो कोई भी अपडेट्स होंगे, फाइनल टीम में लास्ट मोमेंट पे कोई भी चेंज करेंगे या फिर जो भी फाइनल टीम रहेगी टॉस के बाद इस मैच की, आपको टेलीग्राम पे मैं जरूर अपडेट करूंगा। तो कमेंट सेक्शन में लिंक है, सिंपली जाओ, सबसे पहले आप लोग टेलीग्राम को ज्वाइन कर लो। मैच की बात करते हैं दोस्तों, वेस्ट इंडीज इंग्लैंड के बीच में पांचवा और आखिरी टी ट्वेंटी मैच खेला जाएगा, ठीक है। तो सीधा पहले पिच रिपोर्ट पे चलेंगे और उसके बाद में फिर हम लोग आएंगे भाई अपने टीम सिलेक्शन पे, ठीक है। तो वेन्यू की बात करें, यहां से वेन्यू जो रहेगा दोस्तों Daren Sammy national cricket stadium, यानी कि जिस वेन्यू पे तीसरा और जिस वेन्यू पे चौथा टी ट्वेंटी मैच हुआ था उसी वेन्यू पे ये पांचवा टी ट्वेंटी खेला जाएगा। अब इस वेन्यू की मैं एक खास चीज आपको बता दूं, मैं ज्यादा पीछे की बात नहीं करूंगा, मैं सिर्फ पिछले दो मैच की बात करता हूं। जो पिछले दो मैच हुए दोनों टीमों के बीच में, तीसरा और चौथा टी ट्वेंटी इसी वेन्यू पे खेले गए, जहां पे तीसरे टी ट्वेंटी में डेढ़ सौ रन भी नहीं बने भाई, और वहीं अगले यानी कि चौथे टी ट्वेंटी मैच में उसी वेन्यू पे सेम विकेट पे कितने रन बने भाई, दो सौ प्लस। यानी कि पहले टी ट्वेंटी में जहां बल्लेबाजी थोड़ा डिफिकल्ट दिखी थी इस विकेट पे। वहीं भाई अगले ही टी ट्वेंटी में बल्लेबाजी काफी आसान हो गई इस वेन्यू पे। तो एक चीज तो है कि भाई बल्लेबाज खराब खेले थे तीसरा टी ट्वेंटी, मतलब विकेट में उतनी कोई खास कमी थी नहीं, बट फिर भी देखो लास्ट मैच में दो सौ अठारह के आसपास इंग्लैंड ने स्कोर किया, उसको भी वेस्ट इंडीज चेज करके चली गई। मतलब बैटिंग कंडीशंस हमें लास्ट मैच में देखने को मिली है। बट ओवरऑल आपको बता दूं यहाँ का जो एवरेज स्कोर है वो एक सौ सत्तर के आसपास आप लोग मान के जरूर चल सकते हो। मतलब आप लोग जो टीम सिलेक्शन करोगे ना वो अपना एक सौ सत्तर के हिसाब से कर सकते हो। देखो हर मैच में शायद दो सौ रन ना भी बने, जरूर लास्ट मैच में बने और जरूर लास्ट मैच वेस्ट इंडीज ने चेज भी कर दिया, बट हर मैच में उतना बड़ा स्कोर ना तो बनता ना भाई चेज होता है, ठीक है। लेकिन फिर भी एवरेज आप लोग एक सौ सत्तर के हिसाब से टीम बना लो, बनने को एक सौ अस्सी नब्बे तक भी स्कोर जाएगा तो भी एक सौ सत्तर वाला टीम सिलेक्शन आपका काम करेगा। अगर यहाँ पे फिर से एक सौ साठ एक सौ पचपन स्कोर रह भी जाएगा ना तो भी ये टीम सिलेक्शन आपका काम कर जाएगा। अब दो सौ प्लस का मान के टीम बनाओगे रन बनेंगे एक सौ साठ, फिर आपका टीम सिलेक्शन खराब होगा, तो वो मत करिएगा बस, ठीक है। तो सिर्फ पिछले दो मैच के बेस पे आपको चीजें समझा दी, ज्यादा आपको यहाँ पे ट्राई नहीं करनी चीजें। बाकी ओवरऑल बात करें पेसर्स के लिए हेल्प रहेगी, लेकिन स्पिन गेंदबाजी भी यहाँ पे अच्छा कर सकती है। इवन लास्ट मैच की बात करें तो रेहान अहमद ने भी तीन विकेट निकाली है, जो कि एक राइट आर्म लेग ब्रेक गेंदबाज है। तो स्पिन के लिए कहीं ना कहीं चीजें थोड़ा सा फेवरेबल है। गुडाकेश मोती ने भी दो विकेट लिए, तो स्पिन फास्ट के मुकाबले लास्ट मैच थोड़ा अच्छा करके गई है, तो इस विकेट पे कहीं ना कहीं स्पिन को भी आप लोग इंपॉर्टेंस देके जरूर से चल पाओगे। उसके बाद में एवरेज जो स्कोर है एक सौ बयासी के आसपास है, वही मैंने बताया एक सौ सत्तर एक सौ पिचहत्तर के हिसाब से टीम बना लो, वो आपके लिए इनफ रहेगा, ठीक है। हेड टू हेड में एक बार बात कर लेते हैं, दोनों टीमों के बीच में पांच साल में उन्नीस मैच हुए, जहां पे सात वेस्ट इंडीज और इंग्लैंड ने बारह जीते, तो इंग्लैंड थोड़ा सा फेवरेट है। वेस्ट इंडीज के बल्लेबाज देखो इसी प्रकार के बल्लेबाज है जो या तो चेज करने को ढाई सौ भी चेज कर दे और उनसे ना चेज हो तो भाई डेढ़ सौ भी ना हो, तो वेस्ट इंडीज की टीम की वही हालत आपको दिखेगी। अब लास्ट मैच इनके बल्लेबाज अच्छा कर गए तो जरूरी नहीं इस मैच में वो उसी प्रकार की परफॉर्मेंस कर पाए, ये मैं आपको पहले मेंशन कर रहा हूं, छोटी छोटी चीजें हैं जो आपको भाई ध्यान रखनी पड़ेगी, ठीक है। तो पिच के बारे में सिर्फ इतना हिस्सा ही आपको याद रखना है, बाकी चीजें आप लोग मत ट्राई करिएगा, एक्स्ट्रा ट्राई करने जाओगे गलती कर दोगे, मत करना वो चीजें। सीधा टीम सेक्शन पे आ जाओ भाई। सबसे पहले wicket keeping section, important player के बारे में बात करते हैं। देखो बटलर रहेंगे, पूरन रहेंगे, ठीक है, फिलिप सोल्ट रहेंगे। अगर सेफ जाओगे तो भाई ये तीन प्लेयर आपके पास में आ जाएंगे। जहां अगर मैं बात करूं बटलर की, लास्ट मैच में बटलर ने देखो तेईस गेंद में अड़तीस रन की पारी खेली इसी मैदान पे, ठीक है। तो बटलर की फॉर्म अच्छी है, दो मैच चले, दो मैच में फ्लॉप है, लेकिन ओवरऑल अच्छे प्लेयर है, आप लोग अपनी टीम में बैक कर सकते हो। उसके बाद में पूरन की बात करें ना, पूरन पहले मैच में चले थे, उसके बाद लगातार तीनों टी ट्वेंटी ये फ्लॉप है। और आज के मैच में मैं आपको सिर्फ एक ही देखो यहाँ पे टिप देना चाहूंगा, अगर वो चीज आपके फेवर में चली गई तो शायद आप लोग वन साइडेड जीत के आ सकते हो। वो ये रहेगी भाई निकोलस पूरन को आज के मैच में कैप्टन या फिर वाइस कैप्टन करके आप लोग कहीं ना कहीं रिस्क उठा सकते हो। देखो पूरन अच्छे बल्लेबाज है, तगड़े ताबड़तोड़ बल्लेबाज है, उसमें कोई डाउट नहीं है, फॉर्म थोड़ा सा खराब है, बस वो थोड़ा सा दिक्कत चल रही है, ठीक है। तो पूरन के साथ में आप लोग जा सकते हो as a captain vice captain आज के मैच में, जो आपके लिए ट्रम्प कार्ड हो सकता है। एक टीम सेफ बना लो, एक टीम में थोड़ा यूनिक चले जाओ, पूरन को कैप्टन या फिर वाइस कैप्टन करके। मान लीजिए अगर सेकंड टीम काम ना भी करेगी तो जो आपकी पहली टीम रहेगी जिसमें आप लोग थोड़ा सेफली जाओगे ना, वो टीम रिकवरी करवा देगी, तो वहां कोई दिक्कत नहीं है। तो इस प्रकार भी चीजें आप लोग मैनेज कर सकते हो, ठीक है। तो पूरन के ऊपर as a trump captain vice captain जा सकते हो। बाकी फिलिप सोल्ट लास्ट मैच में भी तगड़े रन मारे, ओपनिंग करेंगे, पैंतीस गेंद में पचपन रन की पारी, ओवरऑल अच्छी फॉर्म आप लोग कह सकते हो, तो ये आपके लिए कहीं ना कहीं प्लस पॉइंट है, ठीक है। तो बटलर, पूरन और फिलिप सोल्ट तीनों सेफ है, तीनों के साथ में जा सकते हो, और तीनों ऐसे प्लेयर भाई इसको एक को भी टीम से बाहर कर दिया ना, और अगर वही चल गया आपके अपोनेंट के पास में होगा भाई आपकी वापसी नहीं होगी, तो ये सबसे बड़ी दिक्कत है। तो मजबूरन ये तीनों सेफली हमें लेके चलने पड़ेंगे स्मॉल लीग की टीम में, ठीक है। साई होप की बात करें, देखो होप ने लास्ट मैच अच्छी बल्लेबाजी करी है, अगर ये पावर प्ले में जितनी गेंदें इनको खेलने को मिलेगी उतने रन्स मार के जा सकते हैं, जितनी कम गेंदें मिलेगी उतने इनके भाई देखो आउट होने के बाद में फिर चांसेस रहेंगे, यानी कि फ्लॉप होने के चांसेस रहेंगे, ठीक है। साई होप की बात करें, लास्ट मैच बढ़िया स्टार्ट देके गए, चौबीस गेंद में चौवन रन की पारी, ट्रंप कार्ड ऑप्शन है, चौवन परसेंट सिलेक्शन है, कम है अभी भी, तो रिस्क उठा के ट्रंप प्लेयर में इनको लेके आप लोग चल पाओगे। उसके बाद में आ जाओ एक बार बैटिंग सेक्शन में, Will Jacks देखो सेफ है। अब Will Jacks, Buttler या फिर भैया फिलिप सोल्ट, तीनों में से कोई एक टॉप ऑर्डर का जो प्लेयर है वो आप लोग ड्रॉप करके इस मैच में रिस्क उठा सकते हो, ये चॉइस आपकी रहेगी। बाकी अगर मैं Will Jacks की बात करूं, ठीक ठाक स्टार्ट दिया लास्ट मैच, बारह गेंद में पच्चीस करे, ज्यादा बड़ी पारी तो नहीं आई, बट फिर भी एक अच्छे प्लेयर है, इंपॉर्टेंट है क्योंकि ओपनिंग कर रहे हैं ना, तो उस वजह से वो छह ओवर का जो पावर प्ले है ना वो कहीं ना कहीं दिमाग में होता है और उसका ये पूरा बेनिफिट उठा सकते हैं, बस ये थोड़ा ध्यान रखिए, ठीक है। एवन लुइस के बारे में एक चीज लास्ट मैच में बोली थी कि भाई देखो उस लेवल का प्लेयर है, चलेगा तो तगड़े ही रन आएंगे, नहीं चलेगा तो दो तीन चार ओवर में विकेट फेंक के चला जाएगा। लास्ट मैच क्या किया बंदे ने, इकतीस गेंद में अड़सठ रन की पारी खेल दी और जो स्टार्ट दिया ना वेस्ट इंडीज को वो काफी इंपॉर्टेंट था, उसी के बलबूते नीचे वाले प्लेयर परफॉर्मेंस करके फिर टीम को जिता के लेके गए। अगर इनिशियली स्टार्ट नहीं मिलता ना तो शायद वेस्ट इंडीज लास्ट मैच भी नहीं जीत पाती। तो एवन लुइस देखो अभी भी सिलेक्शन अट्ठावन परसेंट है, बट फिर एक ही चीज मेंशन करूंगा, ये प्लेयर फिर भी आपके लिए रिस्की रहेगा क्योंकि total hit and miss type वाला प्लेयर है, एक आध मैच में चलेगा, अदरवाइज ये फ्लॉप ज्यादा मैचेस में जाएगा। अब ये आपके ऊपर डिपेंड करता है भाई आप लोग रिस्क उठाओगे इनको टीम में बैक करके या फिर टीम से ड्रॉप करके, वो चॉइस आपकी है, ठीक है। उसके बाद में पोवेल मुझे थोड़ा सेफ लगते हैं और नॉर्मल इंग्लैंड के सामने इनके आंकड़े मुझे अच्छे देखने को मिले, तो पोवेल के साथ में सेफ जाओ। लास्ट मैच में भी देखोगे पोवेल ने तेईस गेंद में अड़तीस रन की पारी खेली है। सेकंड डाउन बल्लेबाजी करेंगे तो फिलहाल करंट फॉर्म भी बढ़िया, तो सेफली जा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। रदरफोर्ड लास्ट मैच अच्छा करके गए, सत्रह गेंद में उनतीस करे, फोर्थ डाउन के आसपास बल्लेबाजी, लेकिन उसके लिए क्या चीज करेगी उसके लिए डिपेंड ये करता है कि वेस्ट इंडीज ऊपर से कोलैप्स भी करनी चाहिए, तभी रदरफोर्ड से उम्मीद रखिएगा। अगर रदरफोर्ड को टीम में रख रहे हो, सीधा सीधा एक ही चीज बताऊंगा, ठीक है, बिल्कुल आसान तरीके से, ऊपर के कम से कम दो प्लेयर ड्रॉप करके रिस्क उठाओ। अगर रदरफोर्ड से अच्छी पारी की उम्मीद करके चल रहे हो, टीम में बैक कर रहे हो तब, अदरवाइज इसको छोड़ दो, फिर ऊपर वाले प्लेयर रख लो, वो आपके लिए ज्यादा बेस्ट है, ठीक है। हिटमायर अब तक कुछ खास नहीं कर पाए, ठीक है, जिस मैच में मौका मिला नहीं चले भाई साहब, लेकिन अब आपके पास में कहीं ना कहीं एक ऑप्शन खुली है जहां पे आप लोग इनको टीम में पिक करके रिस्क उठा सकते हो, बट फिर भी ये रिस्की पिक है, मैं तो अभी नहीं सजेस्ट कर रहा। बाकी नीचे डैन माउजले काफी नीचे आएंगे बल्लेबाजी में, छोड़ दो, उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। जेमी ओवरटन एक आध मैच में गेंदबाजी, एक मैच में पूरे चार ओवर कर दिए, चार विकेट भी ले लिए, अब हर मैच में पूरी ओवर तो गेंदबाजी कर नहीं रहे हैं, तो वो भी थोड़ा सा दिक्कत है। तो भाई देखो कंफ्यूजन जहाँ क्रिएट होगा वहां प्लेयर को ड्रॉप करना ज्यादा बेस्ट है, बाकी चल जाए एक अलग चीज है, लेकिन उससे अच्छा तो भाई ड्रॉप करके ही रिस्क उठा लो, एटलीस्ट किसी एक सेफ प्लेयर को तो टीम में बैक कर लो, वो चले ना चले फिर एक अलग चीज है, ठीक है। तो अभी यहां से मैं लेके चलूंगा Will Jacks और रोमन पोवेल को। बैटिंग सेक्शन के बाद आएंगे ऑलराउंडर सेक्शन में लियाम लिविंगस्टन है भाई, उसके बाद में नीचे आएंगे जैकब बेथल। सेकंड डाउन बल्लेबाजी ऑलवेज इंपॉर्टेंट, हमेशा आपको बोला था जब भी मैंने ये वेस्ट इंडीज इंग्लैंड के टी ट्वेंटी करने स्टार्ट किए थे, ठीक है। बेथल की बात करें, लास्ट मैच 32 गेंद में बासठ रन की पारी और नोट आउट गए थे, बढ़िया प्लेयर हैं, एक बार फिर इंपॉर्टेंट है। और दूसरी अपडेट भाई, अगर इंग्लैंड पहले बल्लेबाजी करे, आप लोग ट्रंप प्लेयर में जाके कैप्टन वाइस कैप्टन बेथल के साथ में जा सकते हो, चाहे स्मॉल लीग में चाहे ग्रैंड लीग में, चॉइस आपकी, ये चीज आपके लिए थोड़ा यूनिक रहेगी, ठीक है। रोमारियो शेफर्ड लास्ट मैच नहीं खेले, बट अगर टीम इस मैच में मौका देगी देन आप लोग अपनी टीम में बैक कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, बल्लेबाजी गेंदबाजी पूरी मिलेगी। और जब जब खेले थे भाई बल्ले के साथ में भी फॉर्म अच्छी थी और गेंदबाजी के साथ में भी विकेट्स इन्होंने लिए थे, ठीक है, तो सेफ हो जाएंगे, फिर कोई डाउट नहीं है। उसके बाद में ऊपर देखो लियाम लिविंगस्टन है, गेंदबाजी थोड़ा सा कम करेंगे, बल्लेबाजी बेस पे ट्राई कर सकते हो, फोर्थ डाउन के आसपास आ जाएंगे। और लास्ट मैच में भी देखो उतना कुछ खास नहीं कर पाए, बाकी पहले बल्लेबाजी में तो मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा आप लोग टीम में बैक कर सकते हो। अब लियाम लिविंगस्टन से ऊपर तो भाई सैम करन को टीम बल्लेबाजी करवा रही है, सैम करन बल्ले के साथ में लास्ट मैच में भी थोड़ा कंट्रीब्यूट करके गई टीम के लिए, तेरह गेंद में चौबीस रन करे, गेंदबाजी भी कर सकते हैं दो तीन ओवर, तो वो भी चीज आपके लिए बेनिफिशियल है। तो यहां से लियाम लिविंगस्टन, जैकब बेथल कोई एक प्लेयर ड्रॉप करके देखो, अगर ड्रॉप करना चाहो तब मैं बता रहा हूं, ठीक है, सेफ खेलो तो दोनों रख लो, अगर ड्रॉप करके रिस्क उठा सकते हो तो दोनों में से कोई एक प्लेयर बाहर करके सैम करन के साथ में जाओ, क्योंकि बल्लेबाजी और गेंदबाजी दोनों में आपको बैकअप मिल जाएगा, जहां सिलेक्शन भी देखोगे तो थोड़ा सा कम ही है, तो ये थोड़ा ध्यान रखिएगा, ठीक है। अभी मैं इनको ड्रॉप कर रहा हूं। रोस्टन चेज लास्ट मैच में जरूर विकेट लिए, बाकी बल्लेबाजी बहुत नीचे है, तो हर मैच में उतनी अच्छी एक्सपेक्टेशंस नहीं रहेगी इनके साथ में, फिलहाल मैं ड्रॉप कर रहा हूं। बात आए उसके बाद में आएंगे दोस्तों बॉलिंग सेक्शन में। देखो अकील हुसैन लास्ट मैच अच्छा करके गए, विकेट मिले, एक मैच में ज्यादा बढ़िया किया था जहां पे शायद इन्होंने तीन या चार विकेट लिए थे, बाकी उतना कुछ खास नहीं है। उसके बाद में अल्जारी जोसेफ पहले गेंदबाजी अगर करे वेस्ट इंडीज तो ट्राई कर सकते हो, अब तक फॉर्म थोड़ा सा खराब रही है। उसके बाद में मोती अच्छे प्लेयर है, लास्ट मैच में भी दो, और मोती ओवरऑल अच्छा करके दे सकते हैं स्पिन में, जो कि लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स करेंगे। और अब तक जो फॉर्म रही है गुदाकेश मोती की, बाकी वेस्ट इंडियन गेंदबाजों के कंपैरिजन में थोड़ा ज्यादा अच्छी देखने को मिली है, तो मोती आपके लिए कहीं ना कहीं सेफ है। नीचे देखो जॉन टर्नर अभी भी नौ परसेंट सिलेक्शन है, बट मैं आपको एक बार फिर ये चीज सजेस्ट करूंगा कि अगर इंग्लैंड इस मैच में पहले बल्लेबाज सॉरी पहले गेंदबाजी करे ना, टर्नर के साथ में एज ए ट्रम्प प्लेयर जा सकते हो, सिलेक्शन कम है लेकिन ये विकेट टेकिंग गेंदबाज है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। लास्ट मैच एक विकेट मिला था, शायद इस मैच में ज्यादा निकाल दे तो ट्रम्प कार्ड प्लेयर में जाके खेल सकते हो जॉन टर्नर के ऊपर। रियान अहमद लास्ट मैच अच्छा करके गए, स्पिन के अंदर तीन विकेट इन्होंने लिए, बाकी साकिब महमूद की तो भाई फॉर्म देखो एक अलग ही लेवल पर चल रही है फिलहाल, हर मैच में ऑलमोस्ट इन्होंने डोमिनेट करके चला है गेंदबाजी में, और पहले गेंदबाजी जब जब इंग्लैंड करेगी फिर तो भाई साकिब महमूद नहीं छोड़ सकते। उसके बाद में नीचे ओबेड मकोई, ये ऐसे प्लेयर है भाई पता नहीं कौन से मैच में चलेंगे, अदरवाइज ये फ्लॉप ज्यादा जाएंगे, वो थोड़ा ध्यान रखिएगा, तो रिस्क रहेगा, लेकिन पहले गेंदबाजी में ट्राई कर सकते हो अगर रिस्क उठाना सक, उठा सकते हो तो ठीक है। नीचे कुछ खास विकल्प नहीं है। अब अकील के साथ में जाओ, एल्जेरे जोसेफ के साथ में जा सकते हो, वो चॉइस आपकी रहेगी। बाकी ऑलराउंडर सेक्शन से सैम करन आपके पास में विकल्प है। रोमारियो शेफर्ड खेले तो फिर तो सेफ ऑप्शन है, उसमें कोई डाउट नहीं है। बैटिंग सेक्शन में आओगे, एमन लुइस आपके लिए सेफ हो सकते हैं अकॉर्डिंग टू लास्ट मैच, लेकिन total hit and miss type player है, वो मैंने आपको बता दिया।
नीचे देखो कोई खास ऑप्शंस नहीं है, तो मैं फिलहाल यहाँ से एक बार लेके चलूंगा साई होप को, ठीक है। अभी मेरी जो ग्यारह प्लेयर की टीम है वो बन के क्रिएट हो चुकी है दोस्तों, जो कि मैं आपको यहाँ से एक बार दिखा देता हूँ। आप लोग देख पाओगे मेरी टीम में ग्यारह प्लेयर आ चुके हैं। अब देखो ड्रॉप किसको कर सकते हो, मैं एक बार फिर आपको सजेस्ट करूंगा। यहां से देखो साई होप ड्रॉप करके रिस्क उठा सकते हो, रोवमैन पॉवेल पे ड्रॉप करके रिस्क उठा सकते हो, जैकब बेथल पे ड्रॉप करके, या फिर भैया लियाम लिविंगस्टन। ये जो चार प्लेयर है, इन चार प्लेयर पे आप लोग कोई ना कोई प्लेयर रिस्क उठा सकते हो ड्रॉप करके। और इनकी जगह जो अदर ऑप्शन बचती है, चाहे वो एवन लुइस की हो भाई, चाहे गेंदबाजी सेक्शन से अकील हुसैन की हो, या फिर अदर किसी प्लेयर की हो, ठीक है, या फिर सैम करन रखना चाहो तो सैम करन रख सकते हो। मतलब जो भी प्लेयर इनके अलावा ट्राई करोगे, इन प्लेयर में से कोई भी ड्रॉप करके अदर प्लेयर अपनी टीम में बैक कर सकते हो, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। अभी ये मेरी ग्यारह प्लेयर की डेमो टीम है। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें, बटलर है भाई, फिलिप सोल्ट आपके लिए सेफ है। उसके बाद में नीचे आएंगे तो मेरे हिसाब से साकिब महमूद सेफ है, लेकिन पहले गेंदबाजी करेगी वेस्ट इंडीज तब ज्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके अलावा आप लोग यहाँ से ट्राई कर सकते हो, निकोलस पूरन अच्छा विकल्प है, हालांकि फॉर्म थोड़ा सा खराब है, वो एक इश्यू है, लेकिन फिर भी अच्छे प्लेयर है, ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो, ठीक है। डिफरेंशियल में मैं आपको उतना सजेस्ट नहीं करूंगा, अगर जितना उसके कैप्टन वाइस कैप्टन थोड़ा सेफली खेलने की कोशिश करूंगा, आपके लिए चीजें मच बेटर हो सकती है, क्योंकि जहां रिस्क उठाओगे ना कैप्टन वाइस कैप्टन पे, वहां किसी प्लेयर का उतना भरोसा है नहीं, एक्चुअल बात यह है, ठीक है। तो थोड़ा सेफ जाओ कैप्टन वाइस कैप्टन में, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। बाकी जो प्लेयर बताई उन पे रोटेशंस कर सकते हो, वो आपकी चॉइस रहेगी। ये मेरी डेमो टीम है, चेंज करूंगा, टेलीग्राम पे फाइनल टीम अपडेट कर दूंगा, कमेंट सेक्शन में लिंक है, ज्वाइन कर लीजिएगा। उम्मीद करता हूं दोस्तों वीडियो आपने कंप्लीट वॉच करा होगा, पसंद आए तो दोस्त वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल भी ऑन कर लीजिएगा। आने वाले किसी भी मैचेस के वीडियोज आपको मिस नहीं करने। मिलते हैं दोस्तों अगले मैच के वीडियो में। उम्मीद करता हूं कि आप लोग इस मैच में एक बढ़िया टीम सिलेक्शन करोगे और आपकी टीम अच्छा परफॉर्म जरूर करेगी।